नमस्कार, आदाब एंड सत श्री अकाल। कैसे सब आप लोग? बहुत दिन बाद ट्यूटोरियल दे रहे हैं तो इसीलिए माफ़ी चाह रहा हूँ क्योंकि कुछ स्केड्यूल्ड एक्टिविटी था मेरा और ऑफिस में कुछ एक्स्ट्रा काम था जिसकी वजह से मेरा वीडियो नहीं आ रहा था। एनीवे बट कुछ दिन से मैं सोच रहा था कि एक ट्यूटोरियल देना चाहिए रिगार्डिंग ई क्यू। बेसिकली हम लोग जो Dynamic EQ यूज़ करते हैं, कहाँ पे हम लोग Dynamic EQ यूज़ करते हैं, क्यों करते हैं, बेसिकली वो फंक्शंस थोड़ा सा समझना पड़ेगा। तो इसीलिए ये वाला प्रोजेक्ट दिया है। एक बार आप प्रोजेक्ट को सुनते हैं, उसके बाद हम लोग डिस्कस करते हैं। बहुत प्यार से देखिएगा, होपफुली कुछ सीखने को मिल सकता है आपको। ठीक है, ओके चलिए।
हम तेरे बिन अब रह नहीं सकते, तेरे बिना क्या वजूद मेरा, तुझसे जुदा अगर हो जाए, क्योंकि तुम ही हो, अब तुम ही हो जिंदगी, अब तुम ही हो चैन भी।
ठीक है, तो ये मेरा ही गाना है, तो मैं मैं गाया है ये वाला गाना। तो जितना दूर कोशिश है किया है तो उतना दूर तक ही हुआ है। बट चलिए एक बार हम लोग जो डिस्कस करते हैं इसमें आ, हमारा कंप्रेसर का जितना भी है, जितना जैसे कि कंप्रेसर के थ्रू हम लोग रिकॉर्ड किए हैं, ये ये तो आप लोगों को सब पता ही हो गया, क्योंकि मेरा चैनल पे अगर आप जुड़े हैं तो बहुत सारे ट्यूटोरियल्स हैं इसका रिगार्डिंग। बट जो न्यू ज्वाइनर्स है और जो अभी अभी सीख रहा है तो उसके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है और इम्पोर्टेंट होने वाला है। ठीक है, तो बेसिकली देखिए ये जो वोकल है, इस वोकल को मैंने पहले एक प्रोसेस किया था, उसके बाद ये पहले वाला प्रोसेस ये था। ठीक है, इसको मैं अगर इनेबल ट्रैक करता हूँ, सॉरी डिसेबल, ओके फाइन, इसको अगर हम देखते हैं तो एक Auto Tune दिया था। ठीक है, Auto Tune से मैंने रिकॉर्ड करके ये वाला ट्रैक बना लिया। कंप्रेसर और कंप्रेसर भी है, कंप्रेसर के थ्रू भी रिकॉर्ड मैंने किया है किया है ये देखिए कंप्रेसर। ठीक है, तो चलिए कंप्रेसर के थ्रू अगर हम रिकॉर्ड किए हैं तो इसमें अगर मैं सारे इफेक्ट को बंद कर देता हूँ। देखिए एक चीज़ है जो मैंने पहले बार भी डिस्कस किया है बहुत बार, कि सबसे पहले कोई वोकल को, कोई मिक्स को बेहतरीन बनाने का एकमात्र उपाय है कि आपको अच्छा गाना है, रिकॉर्डिंग अच्छा होना है, और ऐसा नहीं है कि बहुत सारे प्लगइन से बहुत कुछ होने वाला है, ऐसा नहीं है। ठीक है, ये कंसेप्ट पहले से दिमाग से निकाल दीजिए। और सेकेंड चीज़, जो भी प्लगइन यूज़ करते हैं, दुनिया में जितना भी प्लगइन्स आया हुआ है सारे अच्छा है, कोई भी ख़राब नहीं है। सिर्फ यूज़ करने का तरीका आपको पता होना चाहिए। ओके, तो चलिए पहले हम इसको ड्राई सुनते हैं एक बार, ओके, फिर हम लोग सोलो करके सुनते हैं, उसके बाद हम डिस्कस करते हैं।
हम तेरे बिन अब रह नहीं सकते, तेरे बिना क्या वजूद मेरा। तुझसे जुदा अगर हो जाएँगे तो खुद से ही हो जाएँगे जुदा।
ठीक है, अभी इसमें जितना भी गेन स्टेजिंग करना था मैंने वो कर लिया ऑलरेडी। ठीक है, अगर गेन स्टेजिंग का बारे में जानना है तो मेरा चैनल पे ये वीडियो है, आप देख सकते हैं। बट ये ऑलरेडी गेन स्टेजिंग किया हुआ है। इनफैक्ट एक मोड माइक बोल के एक प्लगइन है, मोड माइक, इसी से मैंने मोड माइक, ये sorry mic mode, mic mode, इसी से मैंने इसको रिकॉर्ड कर लिया। इसमें बेसिकली मेरा जो माइक्रोफोन था वो रोड एन टी वन ए था, तो मैंने थोड़ा सा टोन में चेंज कर लिया इसी प्लगइन के थ्रू, ओके, और कुछ नहीं किया, इसीलिए आपको भारी भारी आवाज़ आ रहा है। एक बार सुनते हैं,
हम तेरे बिन अब रह नहीं सकते, ते
ठीक है। अभी इसमें मैंने एक EQ किया, EQ क्या किया एक बार हम देखेंगे। अच्छा, EQ करने के बाद एक बार सुनते हैं, उसके बाद मैं डिस्कस करता हूँ आज का जो टॉपिक है, जो Dynamic EQ, कहाँ पे डायनामिक होना ज़रूरी है, कहाँ पे नहीं होना ज़रूरी है, ओके। ये सवाल आना चाहिए अंदर में, तभी जाके आपको आप अच्छे तरह से सीख पाएंगे। पहले आप ये सुनिए,
हम तेरे बिन अब रह नहीं सकते, तेरे बिना क्या वजूद मेरा, तुझसे जुदा।
ठीक है। चलिए हम अभी भी डिस्कस करते। देखिए सिर्फ मेरा ये प्लगइन ऑन है, ओके, देखते हैं।
हम तेरे बिन अब रह नहीं सकते, तेरे बिना क्या वजूद मेरा।
देखिए यहाँ पे यहाँ तक मेरा फ्रीक्वेंसी आ रहा है, मतलब इसके बाद जो हमारा है सारे ये हमारा रम्बल्स है, जो रम्बल मैंने काट दिया, क्योंकि हम लोगों को पता है कि 20 हर्ट्ज टू 20 किलो हर्ट्ज के अंदर ही फ्रीक्वेंसी रहता है, बट इस फ्रीक्वेंसी, फ्रीक्वेंसी का नीचे में ये फ्रीक्वेंसी अनयूज्ड है, नॉइज है, इसका कोई ज़रूरत ही नहीं है। ठीक है, ये चीज़ हम लोग एक बार डिस्कस भी किए थे, एक बार हम दिखा देते क्यों, इसका पीछे भी एक रीज़न है। अगर मैं यहाँ पे एक देखिए, पहले मैंने डिसेबल कर दिया सारे को, ठीक है। मैंने वही वाला प्लगइन लेता हूँ। अभी देखिए क्यों मैं ये चीज़ कह रहा हूँ। देखिए अगर मैं इसको काटता हूँ,
हम तेरे बिन अब रह नहीं सकते, तेरे बिन।
अभी आप सुनिए, इसी जगह में 135 के आसपास होगा, <clears throat> इसी में मैंने काटा था, करेक्ट। देखिए इसको भी मैंने लेके आता हूँ, ये देखिए 105 में काटा था मैंने, ठीक है। तो 105 में इसको भी करता हूँ, ठीक है। अभी आप देखिए इसको मैं डिसेबल करके रखा, सिर्फ ये एनेबल है, ओके। इसको मैं बंद करता हूँ। अभी आप देखिए इस पोजीशन में क्या है फ्रीक्वेंसी, ठीक है। इसका मतलब ये फ्रीक्वेंसी हमारा एक्स्ट्रा रंबल बोल सकते हैं, एक्स्ट्रा नॉइज ऐड करना है जो अनवांटेड है, ज़रूरत नहीं है। मैं इसीलिए आपको ये चीज़ दिखा और एक और एक फ्रीक्वेंसी EQ प्लगइन से मैं दिखा रहा हूँ कि ये वाला फ्रीक्वेंसी को मैंने कट ऑफ किया, ओके। तो चलिए इसको मैं बंद करता हूँ, अभी इसको मैं इनेबल करता हूँ, ओके।
हम तेरे बिन अब रह,
अच्छा, इसका रीज़न मुझे पता चल गया कि क्यों मैंने ये वाला फ्रीक्वेंसी को काटा। नेक्स्ट क्वेश्चन आ रहा है कि इसको मैंने डायनामिक क्यों किया। देखिए
हम तेरे बिन अब रह नहीं सक।
आप नोटिस कीजिए, हम तेरे बिन जब रह नहीं सकते, ना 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 ना, जितना भी सोम आ रहा है सोम, हम तेरे बिन अभी रह नहीं सकते, तेरे बिना क्या वजूद मेरा, ठीक है। ये चीज़ वजूद मेरा, यहाँ पे हम जो थर्स्ट दे रहे हैं, हमारा जो वोकल है, वोकल से जो थर्स्ट आ रहा है, जो प्रेशर आ रहा है, वो मैंने गेन स्टेज तो किए हैं, बट इस जगह को मैंने डायनामिकली कंट्रोल कर रहा हूँ कि वो वाला वर्ड सुनने में कोई हर्ष ना लगे या कोई कानों में ना चू ना चुके, बट उसका फ्लेवर मुझे पता चले। हम तेरे बिन अब रह नहीं सकते, तेरे बिना क्या वजूद मेरा, ठीक है। हम हम, ये चीज।
हम तेरे
अभी देखिए पूरा इक्वल आ गया, हो गया। हम तेरे बिन अब रह नहीं सकते, तेरे बिना क्या वजूद मेरा, ठीक है।
हम तेरे बिन अब रह नहीं सकते, तेरे बिना क्या वजूद मेरा।
ठीक है, ये चीज हुआ। नाउ ये वाला पॉइंट जो मैंने डिस्कस कर रहा था कि इसको थोड़ा बड़ा करें, लार्ज करें, इससे भी थोड़ा लार्ज, वेरी लार्ज करें, ठीक है। चलिए इसको हम देखें कि ये जो फ्रीक्वेंसी था इसको मैं कंट्रोल प्रेस करके, सॉरी ऑल्ट प्रेस कर करके मैं ऊपर लेके आऊंगा, ओके। अभी अब हम इसको सुनेंगे, पहले इसको हम डिसेबल डायनामिक करते हैं, ओके। अब सुनते हैं,
हम तेरे बिन अब रह नहीं सकते,
सिर्फ ये फ्रीक्वेंसी को सुनिएगा, ठीक है। अच्छा, अभी क्वेश्चन ये आ रहा है कि ये वाला फ्रीक्वेंसी की मैं कर दूंगा, अगर मैं, सोचिए मेरा पॉइंट कहाँ पे आ रहा है, मैं क्या डिस्कस करना चाहता हूँ। अगर मुझे लग रहा है कि नहीं मुझे ये वाला काट देना चाहिए, ठीक है, पहले इसको डिसेबल डायनामिक, क्लियर डायनामिक करते हैं, ओके, डायनामिक नहीं, मैं इसको काट दिया, कितना काटा ना, 3.4 डीबी काटा। आप सुनते,
हम तेरे बिन अब रह नहीं सकते, तेरे बिना क्या वजूद मेरा।
सुनिए कि ये जो फ्रीक्वेंसी मैंने काट दिया, ये थ्रू आउट द गाना सारे जगह में कट गया। नोटिस कीजिए, मैं दोबारा कह रहा हूं कि ये जब भी मैं काटा ये वाला फ्रीक्वेंसी को, ये थ्रू आउट द गाना सारे जगह में काटा, बट मुझे ये नहीं चाहिए, सिर्फ ये पोर्शन में, क्योंकि मुझे इस पोर्शन में जहां पे मेरा वो वाला ये नॉइस आ रहा है, सो सुनिए, ये नॉइस तो सारे गाने में, गाने का सारे जगह में तो नहीं है। तो अगर आप नोटिस करो, ये गाना, ये ये जो साउंड, ये सारे गाने में तो नहीं है, कभी कभी सुन रहे कभी कभी नहीं सुन रहे। तो जो मिली सेकेंड में आप नहीं सुन रहे हो, उस जगह पे भी कट हो जा रहा है, अगर मैं इसको पूरा कट करूँगा तो। अगर मैं ऐसा कट कर दिया तो थ्रू आउट द गाना में ऐसा हो जाएगा। बट मैं ये नहीं चाह रहा हूँ। मैं चाह रहा हूँ कि जब भी वो वाला साउंड गो करके जो साउंड आ रहा है, वो नॉइज जब ही आएगा, तभी ये कटे अदरवाइज़ नहीं कटे। सिर्फ़ ये पोर्शन में, इस पोर्शन पे नहीं है, इसका डिटेल मैं बाद में आ रहा हूँ। तो मैं क्या करूँगा, इसको मैं पूरा इसी जगह पे लेके आऊँगा, ओके? अभी इसको मैं मेक डायनामिक करूँगा। डायनामिक करने से ही देखिए नीचे वाला ये आ गया। इसको क्लिक करूँगा, ऑल्ट प्रेस करूँगा और नीचे आ जाऊँगा। अब सुनते हैं।
हम तेरे बिन अब रह
अच्छा, इसको इनेबल करना पड़ेगा, इनेबल। अब सुनते
हम तेरे बिन अब रह नहीं सकते, तेरे बिना क्या वजूद।
देखिए, तेरे बिना क्या वजूद, तेरे बिना तभी हो रहा है काम। वजूद सब जगह में नहीं होगा काम।
हम तेरे बिन अब रह नहीं सकते, तेरे बिना क्या वजूद में।
देखिए वजूद मेरा यहाँ पे कोई काम नहीं हो रहा है, देखिए।
हम तेरे बिन अब रह नहीं सकते, तेरे बिना क्या वजूद मेरा।
क्योंकि वजूद मेरा में ये वो वो जो हुइसल वाला साउंड है वो नहीं आ रहा था। तो जिस जगह में मुझे चाहिए नहीं चाहिए उस जगह को मैं छेड़ेंगे ही नहीं। अब इसको देखिए, अगर मैं इसको लेके आता हूँ यहाँ पे, इसको क्या किया था, क्यों किया था, पहले पहले हम इसको क्लियर डायनामिक करेंगे, ओके। अब इसको हम ऑल्ट प्रकार के ऊपर लेके जाएँगे। अब इसको हम सुनेंगे क्या था। हर टाइम नहीं आ रहा है ये चीज़, ये कभी कभी आ रहा है, बट वही मेरा कानों पे चूकेगा। इसीलिए मैं क्या किया, यहाँ पे लेके आया, इसको मैंने मेक डायनामिक कर दिया। अब इसको पकड़ के, ऑल्ट पकड़ के नीचे लेके आएगा, ठीक है। अभी आप देखिए, अभी इसका कंप्रेस, जो हम कंप्रेस कर रहे हैं ना, इसको आप यहाँ से भी कंट्रोल कर सकते हैं, थ्रेशोल्ड वैल्यू सेट कर सकते हैं। देखिए,
हम तेरे बिन अब रहने।
देखिए ये नीचे आ जा रहा है। देखिए थ्रेशोल्ड मैं अगर चेंज करूंगा तो यहाँ पे, यहाँ से क्लिक करके लेके आया था और कुछ नहीं, minus twenty six point seven D B.
हम तेरे बिन अब रहने।
अगर यहाँ पे अटक जा रहा है तो मैं इसको नीचे करूँगा। और अभी हम सुनते
हम तेरे बिन अब रहने, हम तेरे बिन अब रह नहीं सकते, तेरे बिना क्या वजूद मेरा, तुझसे जुदा अगर हो जाएंगे।
अभी हम इसको ट्वीक करें, ठीक है, इसमें मुझे क्लियर साउंड दे रहा है। ओके, इतना दूर तक ही करेंगे, ज़्यादा नहीं करेंगे। ओके, चलिए, ये, ये दो जो पॉइंट्स है, जो सेक्शन है, ये सेक्शन में मैंने डायनामिकली कंट्रोल किया फ्रीक्वेंसी को, बट इस जगह को नहीं। क्यों नहीं किया था एक बार देखेंगे हम। Minus three point one three dB में था। ओके, चलिए एक बार हम देखते हैं क्यों नहीं किया था इसमें और क्यों ज़रूरत था या नहीं था, ये आपका कान बताएगा। नोटिस कीजिए 1.6 किलो हर्ट्ज, ठीक है, 1.6 किलो हर्ट्ज में more over all the time आपको ये वाला फ्रीक्वेंसी आ रहा है, ठीक है, जो हुइसल वाला फ्रीक्वेंसी, जो चूकने वाला, ये इस, इसके ऊपर आप जब प्रोसेस करेंगे, बहुत सारे प्लगइन आप ऐड करेंगे, सैचुरेट करेंगे, इसको आप, अ, एयर डालेंगे इसके अंदर में, और सैचुरेशन भी बोल सकते हैं आप, वो भी करेंगे, और, अ, इसमें आप, अ, reverb डालेंगे तो वो निखर के आ जाएगा, ये बाहर आ जाएगा। तो मैं उसको नहीं चाह रहा हूँ, तो इसीलिए मैं इसको डायनामिकली कंट्रोल ना करके काट कर रहा हूँ minus three point one three D B, ठीक है, ठीक, इसमें मुझे काम हो जा रहा है। मैं minus three point one three कर रहा हूँ, मतलब आपका गाना में भी होगा ऐसा नहीं है, बट ये मुझे लगा कि इस फ्रीक्वेंसी में ये सही है। इतना दूर अगर मैं काट करता हूँ तो चल जाएगा। सुनिए,
क्या वजूद मेरा, तुझसे जुदा अगर हो जाएंगे।
सिमिलरली ये भी है, देखिए ऑल द टाइम आपको ये सुनाई देगा, क्योंकि ये फ्रीक्वेंसी खराब फ्रीक्वेंसी है। मुझे यहाँ पे डायनामिक, डायनामिकली कंट्रोल करने का कोई ज़रूरत नहीं है, इसीलिए मैं काटूंगा इसको। समझे मेरा बात? अब सुनिए,
हम तेरे बिन अब रह नहीं सकते, तेरे बिना क्या वजूद मेरा, तुझसे।
इतना दूर तक क्लियर हो गया कि क्यों मैं डायनामिक करूँगा, कहाँ पे करूँगा और क्यों करूँगा और कहाँ पे नहीं करूँगा डायनामिक, कहाँ पे मैं फोर्सफुली एकदम डिलीट ही करूँगा वो फ्रीक्वेंसी को मेरा गाने से, ठीक है। और ये सब चीज़ सारे चीज़ करूँगा after gain staging. Gain staging करने के बाद उसको कंप्लीटली फ्रेश करने के बाद, गाने को पूरा क्लीन करने के बाद, जहाँ पे नॉइज़ है वहाँ पे मैनुअली कटूंगा, जहाँ पे सांसे का नॉइज़ है वहाँ पे मैनुअली मैं उसको टेम ये करूँगा, कम करूँगा, डीबी कम करूँगा। ये फिनिश हो जाने के बाद मैं इस प्रोसेस पे आऊँगा। इसके पहले बहुत सारे प्रोसेस है वोकल को क्लीन करने का, उसका बहुत सारे वीडियो में मैंने डिस्कस किया, बट इसी वीडियो में मैं डिस्कस नहीं कर रहा हूँ। बट अभी ये जो पोजीशन है, देखिए जो ये जो एट के के पास मैंने थोड़ा सा फ्रीक्वेंसी को कटा है, फिर फ्रीक्वेंसी को मैंने टेम डाउन किया, ठीक है। तो ये इस ये जो मैंने फिल्टर फिल्टर को अप्लाई किया, इस जो बैंड को अप्लाई किया मैंने, ठीक है, तो इस फिल्टर को मैंने क्यों अप्लाई किया? अगर मैं इसको डी, डी, डिसेबल कर देता हूँ फिर क्या होता है देखते हैं।
हम तेरे बिन अब रह नहीं सकते, तेरे बिना क्या वजूद मेरा।
देखिए मैं गाने में इसको मतलब बेसिकली कुछ नहीं है, यहाँ पे हाइस को मैंने काटा है क्योंकि गाने में ऑलरेडी हाइस था। अभी आप पूछेंगे कि आप क्या, आपको कैसे लग रहा है कि हाइस था गाने में, कैसे आ गया? क्योंकि माइक मोड जो यूज़ किया मैंने उसी का जो टोनल क्वालिटी है, मतलब मैंने इसमें नॉयमैन का T L one zero three use किया माइक मोड, ठीक है। मतलब मैं, मैं तो गाया था रोड एन टी वन से, तो वो साउंड का जो फ्रीक्वेंसी है वो फ्रीक्वेंसी की वो मैच करा दिया T L one zero three के साथ माइक मोड जो प्लगइन है उसके थ्रू। अभी उसी में हाइस ज़्यादा आ गया मेरा, तो इस जगह में हाइस मुझे अगर ज़्यादा पहले से आ गया तो मैं उसके बाद प्रोसेस करूँगा तो हाइस और भी ज़्यादा आएगा, फिर मास्टरिंग करूँगा तो और भी आएगा। इसलिए मैंने थोड़ा सा सेफ साइड खेलने के लिए इसको मैंने टेम डाउन किया है। देखिए अगर इसको मैं इनेबल करता हूँ तो देखिए,
हम तेरे बिन
ठीक है, कौन कौन सा फ्रीक्वेंसी को मैंने किया था, ठीक है, ये इसीलिए मैंने इस फ्रीक्वेंसी को काटा है, ठीक है। बाद में ये चीज़ दोबारा मुझे काम नहीं करना पड़े। अभी आप देखिए क्यों मैं ये चीज़ कह रहा हूँ। अभी मैं इसका टोन शिफ्ट किया, देखिए अभी आप सुनिए गाना,
हम तेरे बिन अब रह नहीं सकते, ते
देखिए ऐसा था, ठीक है। टोन शेप अगर मैं करूँगा तो फिर क्या हुआ।
हम तेरे बिन अब रह नहीं सकते, तेरे बिना क्या वजूद मेरा।
और एक चीज़ है बहुत इंपॉर्टेंट है ये चीज़, आपको सारे गाने में डीएसआर लगाना पड़ेगा, ये लगाना पड़ेगा, ऐसा कोई बात नहीं है। जहाँ पे ज़रूरत पड़े वहाँ पे ही लगाना है, और जहाँ पे ज़रूरत नहीं पड़े वहाँ पे नहीं लगाना है, क्योंकि हर एक प्लगइन उसका अलग से एक लेटेंसी होता है, अलग से गेन होता है। ये चीज़ प्लीज़ आप लोग ध्यान में रखिएगा। कोई भी प्लगइन आप लगाएंगे उसका एक अलग से लोड पड़ता है। ये तो आप पीसी में कर रहे हो ना, तो ये हर एक प्लगइन का अलग से एक लेटेंसी है, अलग से एक लोड पड़ता है इसमें, और एक गेन भी बढ़ता है। इसीलिए जहाँ पे ज़रूरत ना हो, आप अच्छा गए हैं कोई ऐसा, क्योंकि हमारा तो गाने का स्टाइल हम लोगों का आधा से पता ही नहीं है। हम लोग कहाँ पे मुंह खिला के गाएंगे कि माइक्रोफोन से थोड़ा सा मुंह फोर्टी फाइव एंगल डिग्री एंगल पे गाएंगे कि सीधा गाएंगे। वो गाना जो प्रोफेशनल सिंगर्स हैं उन लोगों को पता है कि कौन सा वर्ड को कैसे, कौन सा पेस में मुझे थ्रो करना है और कैसा कौन सा डायरेक्शन पे थ्रो करना है। तो इसी के चलते अगर आपका टेक अच्छा हो तो आप डीएसआर नहीं भी यूज़ कर सकते। इवन डीएसआर को आप फ्रीक्वेंसी के थ्रू, मतलब ये जो फ्रीक्वेंसी प्लगइन है, इस ईक्यू प्लगइन है, ईक्यू प्लगइन से भी कंट्रोल कर सकते हैं। अगर आपको पॉइंट वाइज कम करना है तो, मतलब स्पेसिफिक कुछ जगह में, डीएसआर तो वही करते हैं ना, आप आठ के के ऊपर सोलह के के तक तो डीएसआर ही कम करते हैं। तो उसी को अगर आप चाहते हो कि फ्रीक्वेंसी का प्लगइन है, जो भी ईक्यू प्लगइन है, उसी से भी आप कंट्रोल कर सकते हो। अगर वो सारे गाने में हर टाइम ही आपको एसएस ना मिले तो, तब अगर आपको पूरा गाने में एसएस आ जाता है, कानों में चुभने के लिए लगा रहा है, तो आपको बहुत सारे काम करना पड़ेगा ये ईक्यू प्लगइन से उसको एलिमिनेट करने के लिए, राइट। इसके लिए आप डीएसआर यूज़ करते हो। तो मेरा गाना में मुझे लगा कि नहीं, ज़रूरत नहीं है, मैंने नहीं लगाया। ऐसा नहीं है कि हर एक गानों में मुझे डीएसआर लगाना है, नो, ये आपको डिसाइड करना है सुनने के बाद। अभी हम एक फ्रेश एयर लगाया, थोड़ा सा इसको यार डाला है और थोड़ा सैचुरेट किया, सुनिए।
हम तेरे बिन अब रह नहीं सकते।
देखिए पॉइंट नोट नोट कीजिए। मैं अगर, बहुत इंटरेस्टिंग है यही चीज़ समझना है, ये वाला प्लगइन पे अगर मैं ये चीज़ ना काटता, ठीक है, तो ये फ्रेश एयर से मैंने आठ तक भी नहीं दे पाता, क्योंकि यहाँ पे जो आपका ये है निडल है, ये निडल यहाँ पे चला जाता, ऑल सैचुरेटेड हो जाता, तब मुझे यहाँ पे ट्रिम करना पड़ता था। ठीक है, समझे मेरा बात मैं क्या बोल रहा हूँ? मैं बोल रहा हूँ कि अगर मैं इसको नहीं करता पहले से, क्योंकि मुझे ज़रूरत नहीं था यहाँ पे, क्योंकि यही ज़्यादा सा मुझे हाई कानों में चुभने का फ्रीक्वेंसी ज़्यादा कर रहा है, मैं तो बाद में ये सैचुरेट तो करूँगा ही, तो पहले अगर मैं इसको ऊपर कर दूंगा तो प्रॉब्लम है, इसीलिए मैंने इसके बाद ही फ्रेश एयर को डाला है। देखिए इसमें ऑलरेडी मैंने थोड़ा बहुत किया है, ठीक है, थोड़ा बहुत मैंने टोन शेपिंग के टाइम पे किया। ओके, अगर वो चीज़ नहीं करता तो फ्रेश एयर में जो मैंने आठ एट परसेंट जो मैंने ऐड किया था हाई हायर साइड में एयर, तो वो चीज़ स्पार्कल जो मैंने ऐड किया, देखिए वो ऐड करने से ये रेड तक आ जाता, वो ये जो नीडल है अभी अब नहीं आएगा। देखिए अगर रेड तक आ जाते तब भी एक प्रोसेस है, बट वो चीज़ हम नहीं करेंगे, क्यों हम बाद में ट्वीक करेंगे, क्यों ना हम पहले करेंगे, इसको रेक्टिफाई करेंगे।
हम तेरे बिन अब रह नहीं सकते, तेरे बिना क्या वजूद मेरा।
अभी आप सुनिए एक बार थोड़ा reverb देखिए।
हम तेरे बिन अब रह नहीं सकते, तेरे बिना क्या वजूद मेरा। तुझसे जुदा अगर हो जाएंगे तो खुद से ही, क्योंकि तुम ही हो, अब तुम ही हो जिंदगी, अब तुम ही हो चैन भी, मेरा दर्द भी, मेरी आशिकी, अब तुम ही हो।
ठीक है, तो आज के लिए यही था। आ, अगर आपको कुछ भी जानना है तो आप कमेंट सेक्शन पे बता सकते हैं, पूछ सकते हैं, मैं आंसर देने की कोशिश करूंगा जितना दूर तक मेरा जानकारी है मैं डेफिनेटली कर करूंगा आपको लिए। ठीक है, तो आपको कैसा लगा वीडियो में ज़रूर बताइएगा, क्योंकि आपका जो इनपुट्स है ये मेरे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। मुझे एटलीस्ट तो खुद को तो मैं अंडरस्टैंड कर पाऊँगा ना कि मैं कितना दिया है, सही में समझ में आया कि नहीं, और ये चीज़ है तो मैं खुद के लिए इम्प्रूवमेंट प्लान मैं बना सकता हूँ। इम्प्रूवमेंट एरिया सबके सबके लिए है, सबके लिए है, और ये एक्सेप्ट भी करना चाहिए। तो मैं तो एक्सेप्ट करता हूँ कि मेरा भी इम्प्रूवमेंट प्लान होना चाहिए, इम्प्रूवमेंट एरिया भी होना चाहिए, कहाँ पे मैं इम्प्रूवमेंट कर सकता हूँ, कितना अच्छा मैं बोल सकता हूँ, और सच में ये चीज़ आपको काम पे लग रहा है कि नहीं लग रहा है। ओके, चलिए एक बार हम दोबारा सुनते हैं।
हम तेरे बिन अब रह नहीं सकते, तेरे बिना क्या वजूद मेरा।
क्योंकि तुम ही हो, अब तुम ही हो ज़िंदगी, अब तुम ही हो, चैन भी, मेरा दर्द भी।
और यहाँ पे कुछ छोटा मोटा ऑटोमेशन है, ठीक है। तो आपको कुछ भी क्वेरी है, कोई नया कुछ टॉपिक के ऊपर डिस्कशन करना है तो आप कमेंट्स में जाके लिख सकते हैं। और आपको कैसा लगा, एक्सपीरियंस क्या है, आप डेफिनेटली लिखिए, तो भी मैं भी थोड़ा मोटिवेट हो सकता हूँ कि आपका कमेंट्स देख के और कुछ सीख भी सकता हूँ, ठीक है। ये बेसिकली नॉलेज शेयरिंग सेशन है, ऐसा कुछ नहीं है कि मैं जानता हूँ आप नहीं जानते, ऐसा नहीं है। जितना दूर तक है मैं कोशिश किया आप लोगों को देने के लिए, हो सके कि आप इसमें से कुछ सीख पाए, दैट्स इट। तो इतना दूर तक आप मेरे साथ हैं, जुड़े हैं, so thank you so much from my heart and please take care and happy new year in advance. Please take care and peace out.